वंचितों पे सदियों से होता है और ये कोई पहला वंचितवर का कोई वेक्ति नहीं इसके जान पे बनाई है ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट हुए बहुत सार लोग की जान गई लेकिन आज कानून का राज है, जब मेरे जैसे वेक्ति के साथ ये हो रहा है, तो आम वंचित वर के वेक्ति के साथ क्या होता है, उत्तर परदेश में क्या लोय नो डोर है, इसको हमें समझना चाहिए, और अब तक क्या कारवाई ये 24 गंटे जाद आपके सामने है, मैं तो रादी अभी भी खुले आम घूम रहे हैं, ये बिना सत्ता के संदक्षन के नहीं हो सकता है, क्या इंटेलीजन्स है पुलिस की, क्या उनके पास इंफोमेशन है, सुत्र उनके बहुत बड़े-बड़े हो जाते हैं, अब तक क्यो आरोपी गिरफ्तार नहीं हुए, गाड़ और तो कुछ होगा है, किसी कविशनर साहब से जुड़ावा मामला नहीं है, कि चार-पाज घंटे में कुत्ता बरामद हो जाएगा, मैं मानता हूँ, सरकार की घोर लापरवाई है, और मुख्यमंतरी का बिलकुल ना बोलना, और बड़े-बड़े दावे करना और इस घट है, क्या आप कुछ वगर कुछ बता पाएंगे कि आप कहां थे, कैसे फार होगी दिल्ली से लोटा हूँ, मेरे एक साथी की डैथ हुई, मैं थोड़ा सा प्रेशान था, फिर उस डैथ की सूचना के बाद मैं मुझे आना था देवबंद में, मेरे हमारे एक साथी की माता ज प्रेशान था, उसने जो वहां से गोली चलती है, और वो गोली मेरे कान के पास से निकलती है, मैं अपने साथे कहता हूं कि गोली चली है, पहले मुझे लगा आवाज से लगा पटाका है, लेकिन बात पर जो उसके वो वाइबरेशन हुई जाते हुए, तो मुझे ऐसास पिर तीथरी गोली चली, इसने मेरा आगे वाला सिसा पूरा डेमिज कर दिया, चोथी गोली पर मैं नीचे हो गया, जिस वो जो गोली आपने देखा कि वो सिधी उसमें लगी, अगर मैं नीचे ना होता तो वो मेरी छाती के आरपार चली जाती है, फिर वो गाड़ी दस मि अब ये मर गया, साय जैसा पहले कहीं घटना में हो, फिर वो साय स्रेंडर करने के मूड में थे, लेकिन जैसे ही मनीच ने गाड़ी को मेरे कहे से यूटन लिया, उनको समझ आया कि ये जिन्दा है, तो वो वहाल से भागे, हमने पुलिस को बताया कि ये गाड़ी का नंबर कि ये श integrity को बतारा call दो बताया करने को, बतारा है कि ये रड़ी को तो बताल दिन्दा बतारा कि ये गाड़ी का ये तो एम इक से चेजेाब का उता है, बता वा सक्वान हो, बता गया दो noises. झाल झाल